स्टूडेंट्स, आप सभी को मालूम होगा कि एनआईओएस में अब जितने भी एडमिशन्स होते हैं वो सारे ऑनलाइन तरीके से होते हैं, जिसका मतलब है कि आप लोग सारा फॉर्म या जो भी प्रोसेसिंग होती है वो सब आपके अब डिजिटल रूप से होती है और किसी भी तरीके की आपको बाय हैंड या विजिट करके किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी विभाग में जाने की ज़रूरत नहीं होती है। टोटल एडमिशन प्रोसेस आपका ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जाता है और ऑनलाइन ही एडमिशन कंफर्म होने की पूरी डिटेल्स आपको मिलती है। लेकिन होता क्या है कि बहुत से स्टूडेंट्स को इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं कि उनके एडमिशन कंफर्म ही नहीं हो पाते और वो लोग इस चीज़ से परेशान रहते हैं और तय समय के अंतर्गत वो लोग अपनी समस्याओं का समाधान नहीं करते हैं, जिस वजह से उनका जो एडमिशन है उस वाले पर्टिकुलर सेशन के लिए या ब्लॉक के लिए वहाँ से डिसमिस हो जाता है और नेक्स्ट वाले उसके लिए फिर उनको दोबारा से एक तरह से फीस पे करनी पड़ जाती है। ठीक है, तो स्टूडेंट मैं आज उसी वाले टॉपिक पे आप लोगों को कुछ बेसिक बातें बताऊँगा कि किस तरीके से आप लोग इन सब चीज़ों से सॉल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। तो आपके सामने स्क्रीन पर लगातार एक पेज दिख रहा है आप लोगों को, ये कुछ वही चीज़ है जो स्टूडेंट पोर्टल है जिस पे आप लोग लॉगिन करते हैं एडमिशन करने के बाद, है ना। तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का ही एक पेज डिस्प्ले होता है आप लोगों की नज़रों के सामने। और यहाँ पर जो होता है सबसे पहले वाला ब्लॉक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पे आप लोग देखते हैं कि नीचे स्टेटस में क्या आ रहा है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस आप लोगों के उसमें लगभग काफ़ी समय तक आता रहता है। साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट्स के उसमें क्या होता है कि उनका एडमिशन कंफर्म्ड ही नहीं होता है, लेकिन बच्चों की शिकायत ये रहती है कि सर मेरा एडमिशन तो कंफर्म हुआ नहीं, बट मेरे घर पे जो बुक्स हैं वो बाय पोस्ट आ चुकी हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट, मैं आपको एक बेसिक बात बताता हूँ एनआईओएस की तरफ से। एनआईओएस का क्या होता है नियम कि जैसे ही कोई स्टूडेंट अगर अपनी फीस पे कर देता है, जैसे ही आपने एनआईओएस के पोर्टल पे जाकर अपनी फीस पे कर दी, आपको उसी टाइम दो चीज़ें अलॉट हो जाती हैं। पहली चीज़ आपका रेफरेंस नंबर, ये रेफरेंस नंबर आपको उसी टाइम जनरेट हो जाएगा, और दूसरी चीज़ आपको जो बुक्स होती हैं, बुक्स भी आपको उसी टाइम वहाँ पर से एक तरह से उसकी आपके लिए संस्तुति हो जाती है, वहाँ से वो चीज़ें भेजने के लिए आपकी कार्रवाई संपन्न हो जाती है। तो ये दो चीज़ें सिर्फ आपकी फीस की वजह से आपको अलॉट हो जाती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका एडमिशन कंफर्म हो गया है। एडमिशन कंफर्म होने के लिए सबसे मेन बात ये होती है कि आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई गलती ना हो, जो भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट है एज पर योर, जो भी आपने अपने फॉर्म में अपनी डिटेल्स भरी हैं, जो भी कैटेगरी सेलेक्ट की है, जो भी रिजर्वेशन सेलेक्ट करा है, जिस भी माध्यम के तहत जो जो आपने ऑप्शनों का चयन करा है फॉर्म भरते समय, उन सब चीज़ों से संबंधित दस्तावेज़ भी आपको साथ में इसके अपलोड करने होते हैं। तो स्टूडेंट्स क्या होता है कि बहुत से स्टूडेंट फॉर्म भरते समय तो कुछ ऐसे ऑप्शंस को सिलेक्ट कर लेते हैं, लेकिन वो लोग उससे रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को ऑनलाइन अपलोड नहीं करते। जिस विषय में एनआईओएस के द्वारा आप लोगों को डिजिटल माध्यम से ही आपके पोर्टल पे संवाद किया जाता है और आपसे उन सब चीज़ों की मांग की जाती है। लेकिन स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इन सब चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं या उनके पास इतना समय नहीं होता है कि वो डे बाय डे अपने एनआईओएस के डैशबोर्ड में जाकर के एक्टिव रहें और देखते रहें कि हमारे किस डॉक्यूमेंट के लिए हमें एनआईओएस एक तरह से नोटिफाई कर रहा है। अगर स्टूडेंट इन सब चीज़ों को ध्यान नहीं देता है और जो डॉक्यूमेंट आपसे वहाँ से आस्क किए गए हैं, मतलब एनआईओएस आपसे मांग रहा है, कह रहा है कि उन डॉक्यूमेंट को जमा कीजिए, और अगर आप उन डॉक्यूमेंट को जमा नहीं करते हैं तो ऐसी सूरत हाल में आपका एडमिशन एक तरह से आप मान सकते हैं कि उस पर्टिकुलर सत्र के लिए कैंसिल हो जाता है। और इसकी एक लास्ट डेट होती है, इसको आप सीधे यहाँ पर देख सकते हैं, माय डॉक्यूमेंट के नीचे एक डेट लिखी होती है, हमेशा लिखी होती है ये जब भी आपका एडमिशन जिस भी सेशन के लिए हो रखा होता है। तो वहाँ पर आप देखेंगे माय डॉक्यूमेंट्स के नीचे लास्ट डेट होती है। अगर इस डेट के पहले पहले आप लोगों ने अपनी जो भी फॉर्म में त्रुटियाँ हैं, गलतियाँ हैं, उनका सुधार करवा लिया तो आपका एडमिशन कंफर्म होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। बजाय इसके कि अगर आप इस डेट के बाद कितनी भी कोशिश कर लें तो फिर लास्ट डेट के बाद आप सभी समझदार हैं कि उसमें किसी भी प्रकार का आपको एंटरटेन नहीं करा जाता है और ये पर्टिकुलर सेशन जिसके लिए आपने एडमिशन करा था वो आपका बर्बाद हो जाता है। और मोटे मोटे तौर पे मैं आपको कहूँ तो छः महीने का आपको नुकसान हो जाता है। That means अगर किसी बच्चे ने अप्रैल के लिए फॉर्म भरा है और उसके फॉर्म में उसकी कई गलतियाँ हैं जिसके बारे में उसे मालूम ही नहीं है और उसने उन गलतियों का सुधार भी नहीं करा है, तो फिर ऐसे में क्या होगा, उसका वो एडमिशन वहाँ से कैंसिल होकर के अक्टूबर के लिए माइग्रेट हो जाएगा। अब मतलब जो बच्चे ने अप्रैल में पेपर देने थे, अब वो अप्रैल में ना देगा क्योंकि उसका एडमिशन तो कंफर्म हुआ नहीं, अब वो अक्टूबर में देगा। लेकिन अक्टूबर में भी तभी देगा जब वो अप्रैल के बाद, जब अप्रैल के लिए कैंसिल हो गया तो दोबारा से उसकी वो करेक्शन करेगा, तो अब करेक्शन सही से करता है तब जाके वो अक्टूबर में बैठेगा। अगर उसने अक्टूबर के लिए भी करेक्शन नहीं करा तो भाई अक्टूबर से भी उसका हट करके नेक्स्ट ईयर के अप्रैल के लिए माइग्रेट हो जाएगा और ये ऐसे ही माइग्रेट होता रहेगा जब तक कि आप चीज़ों को सही से सुधारना कर लें। ठीक है स्टूडेंट, तो ये मेन बात है और इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, इसी वजह से आप लोगों के एडमिशन कंफर्म नहीं होते हैं। बात आती है कि अब हम इस चीज़ का मालूम कैसे करें कि हमारे एडमिशन में क्या गलती है। स्टूडेंट, इसके लिए आप लोग सीधे अपने रीजनल सेंटर पे विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों के लिए हेल्प डेस्क बनाए रहते हैं जिसमें आप लोग जाकर के एडमिशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम उनके साथ जाके शेयर कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कि आपकी पर्टिकुलर एडमिशन क्यों नहीं हो रही है, उस चीज़ की भी आप उनसे जानकारी ले सकते हैं और वो आपको उससे संबंधित सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराएँगे और आप लोग अपने एडमिशन को कर पाएँगे। दूसरा तरीका ये आता है कि आप इसमें अगर चाहें तो आप इसमें हमारी मदद भी ले सकते हैं और हमसे भी अपने फॉर्म को रिव्यू करा सकते हैं। उसका हम पूरा अवलोकन करेंगे, देखेंगे जो जो उसमें गलतियाँ हैं वो आपको बताई जाएँगी, उन गलतियों का सुधार भी किया जाएगा और जब तक आपका एडमिशन कंफर्म ना हो जाए तब तक हम आपके साथ बने रहेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो ये पूरा तरीका होगा अगर आप अपना फॉर्म हमसे रिव्यू कराना चाहते हैं। लेकिन इसके लिए क्या होगा, हमारा एक सर्विस चार्ज होता है जो आपको पे करना होता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर एक स्टूडेंट का फॉर्म रिव्यू करना है तो इसमें काफ़ी समय लगता है और हर एक चीज़ को हम बारीकी से देखते हैं और साथ में जिम्मेदारी भी ली जाती है कि आपका एडमिशन कन्फर्म हो, इसलिए हम लोग हर चीज़ को पूरे हर एंगल से आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो इसमें यही मैंने आपको दो चीज़ें बताई। अगर आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन वैसे आपके लिए आप रीजनल सेंटर जाएँ, खुद पर्सनली वहाँ विजिट करें और अपने एडमिशन से रिलेटेड तमाम जानकारियाँ प्राप्त कर सकें। अदरवाइज दूसरी जो सर्विस है वो हमारे द्वारा है, वो हमने आपको कहा कि वो एक चार्जेबल सर्विस है, है ना। तो ये पूरा तरीका होता है स्टूडेंट, और इसमें मैंने आपको हर चीज़ बता दी। तो आप जब भी फॉर्म भरें तो उसमें पूरी गलतियों का एक तरह से साइड रखें, उन्हें कोई भी गलती ना करें, क्योंकि जब तक आपका एडमिशन फॉर्म सही से नहीं भरा होगा, सही दस्तावेज उसके साथ अटैच नहीं होंगे, आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होगा। और एक बात मैंने आपको फिर बता दी थी कि आपकी बुक्स घर पे आ गई हैं, इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आपका एडमिशन कंफर्म हो गया, क्योंकि बुक्स के ऊपर केवल आपका रेफरेंस नंबर ही लिखा होगा, इस बात को ध्यान रखना। और रेफरेंस नंबर का मतलब नहीं होता है एडमिशन कंफर्म हो गया, एनरोलमेंट नंबर का मतलब होता है कि एडमिशन कंफर्म हो गया है। जैसे इस केस में आप देख रहे हैं कि इस इस स्टूडेंट को रेफरेंस नंबर तो ये मिल गया है, लेकिन इसको एनरोलमेंट नंबर कोई नहीं मिला है, है ना। तो ये मेन बात होती है, इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। और जिस स्टूडेंट का एडमिशन कंफर्म हो जाता है उसके उसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं ये दूसरे स्टूडेंट का स्टेटस है, यहाँ पर इसके उसमें लिखा हुआ आ रहा है एडमिशन कंफर्म्ड, ठीक है, एडमिशन कंफर्म्ड। और यहाँ पर दो चीज़ें आपको दिख रही हैं, रेफरेंस नंबर और एनरोलमेंट नंबर, ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है बच्चे का एडमिशन कंफर्म हो गया है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं माई डॉक्यूमेंट्स के आगे कोई लास्ट डेट नहीं है, that means कि वो डेट सब जा चुकी हैं जब तक इसमें सुधार कर सकता था। लेकिन इस बच्चे की डिटेल सारी सही थी, इसका फॉर्म सही तरीके से भरा गया था, तो इसका एडमिशन कंफर्म हो गया था। और एडमिशन कंफर्म होने के बाद यहाँ पर आप देख रहे होंगे प्रिंट का ऑप्शन है, इस प्रिंट के ऑप्शन के नीचे ही आपको I card का ऑप्शन मिल रहा है। That means ये बच्चे का पहचान पत्र होता है और ये पाँच साल के लिए वैलिड होता है, इस बात को ध्यान रखना। अगर एक बार आपने एनआईओएस में एडमिशन ले लिया तो वो एडमिशन आपका पाँच साल तक चलता है और इस पाँच साल तक आपको दोबारा एडमिशन लेने की जरूरत नहीं है, केवल आपको एग्जाम फीस देनी होती है पर्टिकुलर सब्जेक्ट की, जो लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास होती है, ठीक है। तो कभी कोई बच्चा अगर एक बार एडमिशन ले लेता है और किसी सब्जेक्ट में फेल हो जाता है तो उसको दोबारा से एडमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। और जो ये आपका ये I card है ये कुछ इस तरीके का दिखता है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है। इसमें पूरी आपकी डिटेल्स होती है, यहाँ आपकी फोटो होती है, यहाँ आपका enrolment number, mother name, father name, subject, आपका एड्रेस और यहाँ पर आपका स्टडी सेंटर का नेम होता है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पाँच साल की आपकी वैलिडिटी यहाँ पर दी रहती है, ठीक है स्टूडेंट। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को बात अच्छे से समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई और सवाल है तो आप हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं, ऊपर स्क्रीन पे नंबर लगातार आपके बना हुआ है। और मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इसमें बेसिकली व्हाट्सएप के थ्रू ही मैसेज भेजें, क्योंकि कॉलिंग उठाने का इतना समय नहीं मिल पाता है।
व्हाट्सएप में क्या होता है, आप लोगों की प्रॉब्लम होती है, डायरेक्ट आपको उसका जवाब दे दिया जाता है, ठीक है। तो स्टूडेंट I hope कि आप लोगों को बात समझ में आ गई होगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, जल्द आप लोगों के साथ मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।